Hey student, welcome once again to your online classes. बच्चों, इस वाले वीडियो में हम इस एक्सरसाइज का ट्वेंटी सी का last question question number sixteen solve करेंगे। ठीक है, इससे पहले हमने पूरे वीडियोस बना दिए हैं question number वन से लेकर फिफ्टीन तक। अगर आपको वो वीडियोस देखने हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उनका भी लिंक मिल जाएगा आपको, और नेक्स्ट जो वीडियो हम बनाएंगे ट्वेंटी डी के ऊपर उसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से जाकर के आप जरूर देख लें। सारे सॉल्यूशन मैं स्टेप बाय स्टेप आपको समझाते जा रहा हूँ। आइए question number sixteen सॉल्व करते हैं। ये जो हमारा क्वेश्चन है ये भी सेम टू सेम हमारा थर्टीन की तरह ही सॉल्व होगा। यहाँ पर हमारे पास क्या दिया हुआ था, rhombus का एरिया दिया हुआ था, उसका एक डायगनल दिया हुआ था और दूसरे डायगोनल के बारे में पूछ रहा था। यहाँ पर भी हमें एक डायगोनल दे दिया गया है, ठीक है, rhombus का, और दूसरे वाले डायगोनल का लेंथ में पूछ रहा है। तो आधा तो सेम बनेगा, आधा थोड़ा सा अलग क्या बनेगा। यहाँ पर हमें एरिया नहीं दिया हुआ, यहाँ पर एरिया दिया होता साफ साफ ना, यहाँ पर हमें थोड़ा सा घुमा करके क्या कर रहा है कि the area of a rhombus is equal to area of a triangle, यानी कि जो एरिया है rhombus का वो इक्वल है एरिया एक ट्रायंगल के ही। ठीक है, यानी कि जो ट्रायंगल के एरिया रहेगा उसी के इक्वल में रहेगा इसका भी एरिया। तो ट्रायंगल के बारे में क्या बता रहा है, जिस ट्रायंगल का बेस हमें दिया हुआ है twenty four point eight centimetre और जो उसके करस्पॉन्डिंग हाइट दिया हुआ है वो दिया हुआ है हमें सिक्सटीन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। यानी कि यहाँ से हमें पहले ट्रायंगल का जो एरिया होगा वो पता करना पड़ेगा। ट्रायंगल के एरिया का फॉर्मूला क्या होता है हमारा, आपको पता होगा, one by two multiply base multiply height, ये होता है ट्रायंगल के एरिया का फॉर्मूला। तो वहाँ से जब हम ट्रायंगल के एरिया पता करेंगे तो हमें क्या पता चल जाएगा, rhombus का भी एरिया पता चल जाएगा। फिर हमारे पास rhombus का एरिया मिल जाएगा, डी वन मिल जाएगा, तो हम आसानी से डी टू यानी कि डायगोनल नंबर सेकंड फाइंड कर सकते हैं। आइए question number sixteen सॉल्व किया जाए। यहाँ पर हमें बेस क्या दिया हुआ है ट्रायंगल का, वो दिया हुआ है twenty four point eight centimetre और हाइट जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है सिक्सटीन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। यहाँ से हम क्या करेंगे, सबसे पहले एरिया फाइंड कर लेंगे ट्रायंगल का। तो हम इस तरीके से हमें लिख लेते हैं area of triangle equal to कितना हो जाएगा हमारा, फॉर्मूला क्या है एरिया निकालने का, one by two multiply base multiply height, ये है ट्रायंगल का एरिया फाइंड करने का फॉर्मूला। तो इसी में बस आपको पुट कर देना है। तो ये हो जाएगा हमारा one by two multiply base कितना है हमारे पास ट्वेंटी फोर पॉइंट एट और मल्टीप्लाई हाइट कितना है हमारे पास सिक्सटीन पॉइंट फाइव। ये कट हो रहा है, कट कर लेते हैं पहले तो टू वन जा टू, ऊपर में टू वन जा टू, टू टू जा फोर और टू फोर जा एट हो जाएगा। ठीक है, यानी कि हमको किसका मल्टीप्लाई करना है, अब ट्वेल्व पॉइंट फोर का मल्टीप्लाई कर देना है सिक्सटीन पॉइंट फाइव से। आइए मल्टीप्लाई कर लेते हैं यहीं पर रफ में। अब मैं यहाँ पर कर रहा हूँ, आप क्या करना रफली करना जब आप फेयर कॉपी में सॉल्व करोगे तो। ठीक है, ये हो जाएगा one hundred twenty four multiply one hundred sixty five, decimal last में हम लगा देंगे। ट्वेंटी का जीरो कैरी हो गया टू, टेन और टू ट्वेल्व का टू कैरी हो गया वन, से फाइव और वन सिक्स, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर का फोर कैरी हो गया टू, ट्वेल्व और टू फोर्टीन का फोर कैरी हो गया वन, तो ये सिक्स वन सिक्स और वन सेवन हो जाएगा। ठीक है, अब ये वन फोर जा फोर रहेगा, वन टू जा टू रहेगा और वन वन जा वन हो जाएगा। तो ये जीरो फोर टू एट, ये हो जाएगा हमारा टेन और फोर फोर्टीन का फोर कैरी हो गया वन, सेवन और वन एट, और ये हो जाएगा टू टेन का जीरो कैरी हो गया हमारे पास वन, तो ये हो जाएगा टू, यानी कितना आ गया हमारे पास two zero four eight zero आ गया। डेसिमल वन डिजिट और टू डिजिट के बाद लगने वाला है, यानी कि इधर से टू डिजिट के बाद आप डेसिमल लगा दो, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा मल्टीप्लाई होने के बाद two zero four point eight हो जाएगा, क्योंकि डेसिमल के बाद अगर कोई नंबर के बाद अगर जीरो है या फिर अगर डेसिमल के बाद डायरेक्ट भी जीरो है तो उसको लिखने की जरूरत नहीं पड़ती है। तो हमारा आंसर हो गया यहाँ पर two hundred four point eight, जो कि एरिया निकल गया हमारे ट्रायंगल का। ठीक है, तो देख लेते हैं पूरा सही है कि नहीं, एक बार फिर से मल्टीप्लाई चेक कर लेते हैं। टू फोर जो हमारा हो जाएगा सॉरी फाइव फोर जा हो जाएगा ट्वेंटी का जीरो कैरी हो गया हमारे पास, फाइव वन टू टेन का जीरो ट्वेंटी ट्वेल्व सॉरी हो गया ट्वेल्व ट्वेल्व वन कैरी हो जाएगा सिक्स, ठीक है इतना सही है। सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर का फोर कैरी हो गया टू, सिक्स टू जा ट्वेल्व और टू फोर्टीन का फोर कैरी हो गया वन, ठीक है ये भी ये हो जाएगा वन फोर जा फोर, बिल्कुल सही है। अच्छा ये वाला ये हमारा जीरो फोर और टू हो जाएगा हमारा सिक्स, यहाँ पर मैंने एट लिख दिया है तो इसका आंसर आ जाएगा two hundred four point six. Is that clear? तो हमारा कितना निकल गया एरिया ट्रायंगल का two hundred four point six. आप भी कभी भी जब मल्टीप्लाई करो ना बड़े नंबर का तो एक बार रीचेक जरूर कर लो, क्योंकि कई बार क्या होता है मिस्टेक हो जाता है बड़े नंबर को, जब आप हड़बड़ी में करते हैं हम ना तो कन्फर्म नहीं होता है, कई बार ज़्यादातर मतलब कि मिस्टेक्स हो जाते हैं। ओके, तो आप भी एक बार चेक जरूर कर लिया करें। तो हमारा इतना आ गया और ये क्या निकलेगा हमारा सेंटीमीटर के स्क्वायर में निकलेगा। कभी भी जो एरिया निकलता है वो सेंटीमीटर के स्क्वायर में निकलता है। तो two hundred four point six centimetre का स्क्वायर हो गया एरिया। अब हमें क्वेश्चन में क्या कहा था कि जो एरिया ऑफ rhombus है वो इक्वल है एरिया ऑफ ट्रायंगल के, तो यहाँ पर हम इस तरीके से लिख सकते हैं कि area of rhombus equal to area of triangle, ठीक है, यानी कि ट्रायंगल के एरिया से वो क्या है आपस में इक्वल है। तो ये कितना निकला है हमारा ट्रायंगल का एरिया, वो निकला है हमारा two hundred four point six और ये सेंटीमीटर के स्क्वायर में निकला है। तो जो rhombus का एरिया है वो भी कितना होगा two hundred four point six centimetre का स्क्वायर होगा। अब हमको डी वन भी यहाँ पे दिया हुआ है, डी वन यानी कि डायगोनल दिया हुआ है ना, एक हमको डायगोनल भी दिया हुआ है यहाँ पर, इसको मैं डी वन से डिनोट कर देता हूँ। उसका वैल्यू कितना दिया हुआ है हमें, तो ट्वेंटी टू सेंटीमीटर दिया हुआ है। ओके, अब हम क्या करेंगे यहाँ से डी टू फाइंड करना है। तो सिंपल जैसे question number थर्टीन में हमने फॉर्मूला पुट किया था उसी तरीके से फॉर्मूला यहाँ पर पुट कर लो कि एरिया है ना, एरिया का फॉर्मूला क्या होता है rhombus का, वो होता है one by two multiply D one multiply D two, यही फॉर्मूला होता है। बस इसी फॉर्मूला में आपको क्या करना है पुट कर देना पूरे वैल्यूज़। एरिया के जगह में two hundred four point six one by two multiply में डी वन के जगह में हमारे पास ट्वेंटी टू है और इस डी टू को ही फाइंड करना है, सबको इस साइड ट्रांसफर कर लो। तो ये हमारा कितना हो जाएगा, इधर आकर के मल्टीप्लाई हो जाएगा इसका, ये टू डिनोमिनेटर में इधर आकर मल्टीप्लाई हो जाएगा डिनोमिनेटर में आके, तो हो जाएगा two hundred four point six multiply two और ये ट्वेंटी टू हो जाएगा इधर आकर के डिवाइड में, क्योंकि इधर ये मल्टीप्लाई में था यानी कि न्यूमरेटर में था, इधर आकर डिनोमिनेटर में, इक्वल टू डी टू। इसका इधर से मल्टीप्लाई कर लेते हैं पहले, ये हो जाएगा ट्वेल्व का टू कैरी हो गया वन, फोर टू एट और वन नाइन, और ये जीरो का जीरो उतर जाएगा, टू टू जो हो जाएगा फोर और नीचे में ट्वेंटी टू। अब ये चीज़ ध्यान दो आप, यहाँ पर डेसिमल था यानी कि हमें यहाँ पर डेसिमल लगाना है, ये वही चीज़ हो जा रहा है कि डेसिमल वाला नंबर को हम डिवाइड करने में थोड़ा टाइम वेस्ट होता है, यानी बार बार डेसिमल लिखना पड़ता है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से डेसिमल को बाहर निकालेंगे। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, हमको टेन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा क्योंकि वन डिजिट है आगे में, तो ऊपर टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो नीचे भी करेंगे, तो ऊपर जब मल्टीप्लाई होगा तो डेसिमल ही केवल बाहर निकलेगा, लेकिन नीचे में क्या होगा, टेन से मल्टीप्लाई होगा ट्वेंटी टू का तो एक जीरो बढ़ जाएगा। ओके, तो इसका जो हम इस तरीके से four hundred nine point two divide by twenty two को भी हम क्या लिख सकते हैं, four thousand ninety two divide by two hundred twenty लिख सकते हैं। बस इसी को आप सॉल्व कर लो और आपका आंसर रेडी है। तो देखते हैं इलेवन से शायद कट हो जाए, इलेवन टू जा तो हो रहा है ये, ऊपर में इलेवन थ्री जा हो रहा है, उसके बाद सेवन बच जाएगा तो इलेवन सेवन जा भी हो जाएगा, टू इधर आ जाएगा, हाँ इलेवन से कट हो रहा है, इलेवन से कट कर लेते हैं, बड़े से बड़े नंबर से कट करना चाहिए ताकि काम आसान हो जाए। इलेवन टू जा ट्वेंटी, टू का टू, ठीक है, इलेवन टू यानी ट्वेंटी टू और ये जीरो का जीरो उतर गया। ऊपर में हमारे पास इलेवन थ्री जा हो जाएगा थर्टी थ्री, बच जाएगा यहाँ से सेवन, सेवन इधर चल गया तो इलेवन सेवन जा सेवेंटी सेवन, टू बच गया वो इधर आ जाएगा तो इलेवन टू जा ट्वेंटी टू हो जाएगा। अब ये किससे कट हो रहा है हमारा, ये तो फोर से कट हो रहा है, ये फोर से कट हो रहा है क्या, सेवेंटी टू, हाँ बिल्कुल फोर से कट हो जाएगा। ये हो जाएगा फोर फाइव जा ट्वेंटी, ऊपर में फोर के टेबल में फोर नाइन जो होता है हमारा थर्टी सिक्स, ठीक है, वन इधर चल गया तो फोर थ्री जो हो जाएगा ट्वेल्व। अब ये हमारा फाइव से कट हो नहीं रहा है तो हम क्या करेंगे, डायरेक्ट इसको डिवाइड दे देंगे। एक बार लिख लेते हैं हम इस तरीके से इक्वल टू डी टू, ठीक है, यानी कि इसको हम डिवाइड देंगे तो हमारा डी टू का वैल्यू आएगा, तो हमारा कितना हो जा रहा है ये ninety three by five equal to D two हो जा रहा है, यानी कि नाइन्टी थ्री को आपको यहाँ पर डिवाइड दे देना है। ये डिवाइड दे देते हैं यहीं पर रफली हम ninety three divide by five, तो ये हमारा कितना हो जाएगा, फाइव वन जा फाइव हो जा रहा है, ये बच जा रहा है फोर, ये थ्री उतर जाएगा तो फाइव एट जो हो जाएगा हमारे पास फोर्टी, फिर ये थ्री बच जाएगा, डेसिमल लगाएंगे तो ये जीरो उतर जाएगा और ये हो जाएगा फाइव सिक्स हमारा थर्टी। तो ये कितना आंसर आ गया डी टू का हमारे पास एटीन पॉइंट सिक्स, और ये क्या निकलेगा हमारा सेंटीमीटर में निकलेगा, क्योंकि ये सब हमारा सेंटीमीटर में ही थे, पहले वाले जो हमें वैल्यूज़ दिए थे सेंटीमीटर में थे। तो इस तरीके से आप question number sixteen सॉल्व करना था। I hope आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.